हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का अपना YouTube channel YRS Class में बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन है। तो प्रिय बच्चों, आपको मैंने पिछले वीडियो में प्रश्न नंबर एक से लेकर प्रश्न नंबर नौ तक के सारे सवालों को पढ़ा दिया हूँ। तो आइए आज हम पढ़ेंगे प्रश्न नंबर दस, जो कि इस अभ्यास की बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। प्रश्न नंबर दस, प्रश्न नंबर छः, ये ऐसे सवाल हैं जो एग्जाम में आपको मिलते रहेंगे, आपको मिलेंगे भी। तो आप इस इन सब प्रश्नों को ध्यान से पढ़िएगा और वीडियो को बार-बार देखिएगा ताकि आपको कोई भी प्रश्न आपसे जाने ना पाए। तो बच्चों, प्रश्न नंबर यहाँ से दस कह रहा है, त्रिभुज पी क्यू आर में एक त्रिभुज कह रहा है, उसमें पी क्यू आर उसका नाम दिया है, और जिसका कोण क्यू समकोण, कोण क्यू क्या है, एक समकोण है, अर्थात कोण क्यू एक नब्बे अंश है। और आपको दिया है P R plus Q R का मान दिया है पच्चीस सेंटीमीटर। पी आर एक भुजा है, क्यू आर एक भुजा है समकोण त्रिभुज का, लेकिन दो भुजा का योग दिया है पच्चीस सेंटीमीटर। और पी क्यू का मान दिया है पाँच सेंटीमीटर। तो हमें साइन पी, कॉस पी और टेन पी का मान ज्ञात करना है। तो प्रिय बच्चों, हम यहाँ से लिखते हैं, आपको दिया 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 क्या है, दिया है दिया है P R plus Q R बराबर पच्चीस, पच्चीस सेंटीमीटर। और दिया है पी क्यू बराबर पी क्यू बराबर पाँच सेंटीमीटर। तो आपसे यहाँ और कह रहा है एक त्रिभुज है पी क्यू आर, तो हम बनाएंगे आपके सामने एक त्रिभुज। अब इस त्रिभुज में कह रहा है कोण क्यू क्या है, आपका एक समकोण है। अगर कोण क्यू समकोण है, पी हम यहाँ मानेंगे पी क्यू और आर ऊपर मान लेंगे। आपको दिया है यहाँ पर P R plus Q R, P R क्या है यहाँ से कर्ण है, जबकि क्यू आर क्या है, लंब है, यानी लंब और कर्ण का योग दिया है पच्चीस सेंटीमीटर, जबकि पी क्यू क्या है, आधार है। आधार का मान क्या दिया बच्चों, पाँच, तो यहाँ पे लिखेंगे पाँच सेंटीमीटर। ठीक, तो यहाँ लिखेंगे समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज पी क्यू आर में, आर में कोण क्यू नब्बे अंश अर्थात समकोण है। ठीक, तो पी आर यहाँ से आर क्यू क्या है, लंब है, पी क्यू क्या है, आधार है, जबकि आर पी क्या है या पी आर क्या है, कर्ण है। तो लिखेंगे यहाँ से पाइथागोरस के सूत्र से, पाइथागोरस के सूत्र से फार्मूला होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। कर्ण का मान क्या दिए, पी आर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, लंब क्या दिया है, क्यू आर प्लस आधार क्या है, पी क्यू, आधार का स्क्वायर। अब प्रिय बच्चों हम करते क्या हैं, पी आर का होल स्क्वायर, हमें क्यू आर का मान नहीं दिए हैं ना, तो ये मान कर देंगे पक्षांतर यहाँ से माइनस, यहाँ प्लस में आ गया माइनस में, क्यू आर का होल स्क्वायर बराबर पी क्यू है ना। अब इसको हम एक बार लिख दे रहे हैं आपके सामने, पी क्यू का होल स्क्वायर। तो यहाँ से यदि हम पी आर जो एक भुजा समकोण त्रिभुज का है, क्यू आर भी क्या है, एक भुजा है जिसका लंब दिया गया नाम। तो इन दोनों पर स्क्वायर यदि हम पी आर को ए माने और क्यू आर को बी माने, तो फार्मूला यहाँ पर लगेगा A square minus B square का फार्मूला हो, चूंकि फार्मूला यहाँ पे लगा देंगे हम A square minus B square, यानी एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे में ए माइनस बी। तो यहाँ से हम क्या मानेंगे, ए का मान क्या पी आर है माइनस माइनस बी का मान है क्यू आर। तो एक ब्रैकेट में ए प्लस बी अर्थात P R plus Q R, next bracket में ए माइनस बी अर्थात P R minus Q R बराबर, बच्चों पी क्यू क्या है, आधार का मान दिया है, आधार का मान क्या दिया है पाँच, यानी पाँच का स्क्वायर। तो P R plus Q R, तो बच्चों ऊपर देखिए समीकरण नंबर एक से अगर देखा जाए, यहाँ से हम एक एक मान लें तो P R plus Q R का मान क्या लिखा है पच्चीस, तो यहाँ रखेंगे पच्चीस गुणे P R minus Q R, पाँच का वर्ग पच्चीस, तो इसलिए P R minus Q R बराबर पच्चीस। तो प्रिय बच्चों P R minus Q R का गुणांक क्या पच्चीस है, ये आ जाएगा आपको भाग में पच्चीस पच्चीस कटा, आपको मिला यहाँ से P R minus Q R का मान एक मिल गया। क्या मिल गया एक। इसी हम समीकरण नंबर हम दूसरा मान लेंगे। अब करें क्या, समीकरण नंबर एक और दो को हल करेंगे और पहले हम दोनों भुजा का मान निकालेंगे। तो इतनी लिखेंगे यहाँ से समीकरण एक और दो से। तो बच्चों पहला क्या दिया है, P R plus Q R, P R plus Q R बराबर पच्चीस, दूसरा P R minus Q R बराबर एक दिया है। Minus Q R minus Q R cut गया, P R plus P R, P R यहाँ प्लस में है, यहाँ प्लस में है, दोनों को जोड़ेंगे, पी आर दो बार आया तो यहाँ लिखेंगे टू पी आर बराबर पच्चीस एक छब्बीस, पी आर बराबर यहाँ से मिला आपको दो गुणे में है, आपको मिला भाग में दो, पी आर बराबर यहाँ से जब छब्बीस में आप दो से भाग करो आपको मिला तेरह। तो प्रिय बच्चों पी आर क्या है, तेरह आया ना, तेरह सेंटीमीटर। तो पी आर का मान तेरह, पी आर है क्या यहाँ से कर्ण है, कर्ण, कर्ण का मान आपको मिला तेरह सेंटीमीटर। कितना मिल गया बच्चों, तेरह सेंटीमीटर। अब ये पी आर का मान हम चाहे एक में रखें चाहे दो, दो में रखें, लंब का मान निकालेंगे। पी आर का मान समीकरण एक में रखने पर एक है P R plus Q R बराबर पच्चीस। तो बच्चों पी आर यहाँ पी आर का मान तेरह, तेरह प्लस क्यू आर बराबर पच्चीस। तो बच्चों क्यू आर का मान निकालने के लिए प्लस तेरह कर देंगे, पक्षांतर माइनस तेरह, और क्यू आर का मान यहाँ से आपको निकला बारह सेंटीमीटर। तो बच्चों जो क्यू आर है क्या है आपका एक लंब है, तो लंब का मान यहाँ से कितना निकल गया बारह सेंटीमीटर। तो प्रिय छात्रों इस समकोण त्रिभुज अर्थात पी क्यू आर में तीनों भुजाओं का मान निकाल लिए हैं ना। जब तीनों भुजाओं का मान निकल जाए तो जब जो जो आपका मान कहे उसको हम लगा देंगे। तो फर्स्ट मान क्या है, साइन पी, तो नीचे लिखेंगे इसलिए साइन पी फार्मूला होता है लंब बटे लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। लंब का मान फिर बच्चों क्या दिया है बारह, कर्ण का मान क्या दिया तेरह, यानी बारह बटे तेरह, ये आपका आंसर हुआ। दूसरा बच्चों दिया है यहां से कॉस पी, फिर लिखेंगे कॉ, इसलिए कॉस पी बराबर आधार बटे कर्ण, ऊपर से बीच वाला आधार बटे कर्ण। तो बच्चों आधार दिया है पाँच, कर्ण दिया है तेरह, पाँच बटे तेरह, ये भी आपका आंसर हुआ। तो अंतिम कह रहा है टेन पी, टेन पी फार्मूला होता है किनारे से ऊपर से नीचे आ जाना, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। तो बच्चों लंब का मान क्या दिया है बारह, आधार का मान पाँच, यानी बारह बटे पाँच आपका आंसर हुआ। तो प्रिय बच्चों जो प्रश्न प्रश्न नंबर दसवां है ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम की दृष्टि से अगर देखा जाए तो। तो इसमें आपको दिया गया है एक समकोण त्रिभुज पी क्यू आर कह रहा है, जिसमें कोण क्यू समकोण हो गया, पी को यहाँ आर ऊपर माना गया, जबकि दो कोणों को योगफल का मान दिया पच्चीस, दो कोणों का मान दिया है पच्चीस सेंटीमीटर और आधार का मान दिया पाँच सेंटीमीटर। अब ये नहीं मालूम है कर्ण कितना है लंब कितना है, लेकिन कर्ण और लंब के जोड़ दिया पच्चीस सेंटीमीटर। तो सबसे पहले कि ये क्या जो जो मान दिया है उसको रखे, ऐसे समीकरण में किसी एक माना गया, पी क्यू का मान पाँच दिया गया, पाँच क्या है यहाँ पर आधार है। तो लिखिए समकोण त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू शर्त है नब्बे अंश अर्थात समकोण है। तो लिखिए पाइथागोरस के सूत्र से कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, क्यू आर का मान दिया नहीं, क्यू आर कर दिया पक्षांतर, यहाँ से प्लस का पक्ष माइनस में आ गया। पी क्यू पी आर को ए स्क्वायर ए माना और क्यू आर को बी माना, यानी A square minus B square, formula होता है A plus B into A minus B, यहाँ लगा दिया फार्मूला। पी क्यू का मान पाँच, पाँच का वर्ग पच्चीस हुआ, P R plus Q R का मान दिया समीकरण नंबर एक से पच्चीस दिया है, रख दिया पच्चीस, यहाँ से पच्चीस गुणे में है आ गया भाग में, अंश सेम और हर सेम कट गया, आपका मिला एक, इस समीकरण दो माना। समीकरण नंबर एक और दो को हल कर दिया, पी आर का मान तेरह, पी आर का मान फिर एक में रखे समीकरण नंबर एक में, और क्यू आर का मान यहाँ से आपको मिला बारह, यानी लंब का मान बारह, कर्ण का मान तेरह, तीनों भुजा का मान ज्ञात कर लिया समकोण त्रिभुज का। तो साइन पी फार्मूला लंब बटे कर्ण, लंब का मान बारह बटे तेरह, कर्ण दिया तेरह, आपका आंसर मिला। अगला कॉस पी फार्मूला आधार बटे कर्ण, आधार पाँच कर्ण तेरह, पाँच बटे तेरह आपका आंसर मिला। टेन पी लंब बटे आधार, तो लंब का मान बारह, आधार का मान पाँच आपका आंसर मिला। तो फिर बच्चों उम्मीद करते हैं, बहुत ही उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले वीडियो आप तक आसानी से पहुंचता रहे।